कि अधिया जैसी राम मैतुल बर्मा अध्या से मित्रो आजम आ चुके हैं जो अध्या के सबसे बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट जो कि कहा जाता है कि अध्या की तूरिस्ट को सबसे ज्यादा बढ़ाओ देने वाला वही जगे जो कि एरपोर्ट मर्यादा स्रीराम इंटरनेशन एरपोर्ट की हम बात कर रहें तो दोस्तों जैसा कि हमने अपने वीडियो में ध्यार सारी वीडियो के द्वारा आपको दिखा कि टर्मिल का काम कितना हुआ है आगे रंबे का काम कि नौ लेकिन आप आगी कर देखें हैं लेकिन हम आज आपको चलने दिखाने कि जो रन्वे के जस्ट पीछे वाला भाग वो कहां तक बना हुआ है और अभी कितने तेजी से यहां पर काम चल नहीं तो यहीं जो रन्वे का पीछे वाला भाग है जो कि रन्वे को 900 मीटर और लंबा किया गया है 900 मीटर तो यहीं जगहें जो 900 मीटर लंबा कि आप देख सकते कितने ठेर सारी लंबे स्पेस में इसको और बनाया जा रहा है तो फिराल हम चलने हैं आपको लास तक दिखाते हैं कि जो की जिसी वेक और ऐसे काम काफी तेजी से चला उसको भी दिखाएंगे और कहां तक यह सबनाया देखेंगे। साइड चेक करिए यह पूरा वहां से बनाते हुए लेकि जाएंगे साइड का जो कि इसकी खनाई की काम पहले ही कर दिया गया इसके पस्चात आप इसको बनाया जा गया है तो इसके आगे और भी चलते हैं आपको दिखाते हैं जो एरपोर्ट की बाउंडरी है कितने लास्ट की साइड साइड में उसकी लेबलिंग का काम देखे कि तेजी से हो रहा है इस मसीन के द्वारा इस साइड चेक करिए यह देखिए इसको पूरा बैठाय जा रहा है आपको ऐसे आपको आप पूरा सीधे आगे तक दिख जाएगा जो कि वहां भी जैसी भी वहां लगी और उस साइड आप चेक करिए उधर है जो कि गाउं एक हुआ करता था यह पूरा एरिया गाउं ही था जो कि एयरपोर्ट के के दायरे में आने के बाद इसको तोड़ दिया गया और वही जो कि साइड में बचे हुए गाउं अब रह गए हैं इथर का जो गाउं का आप आप ये दखेए यह एरपर्ट की जो बांटरी है इस साड आपको दिख जाएगी यह देखिए इसी Hindi प्रकार से एरपर कि बांटरी किनारे किनारे आपको बंती में दिख जाएगी और इसी के जिश्ट साइड में आपको जो की बांटी वाल March साइड में एक पाथ आपको बनता हुआ दिख रहा होगा आप सामने से उधर चेक करिए वह पाथ यहां से पूरा बनता हुआ इस साइड पूरा चला जाएगा इसकी किनारे और भी चलते हैं आगे दिखाते हैं कि यह कितने आगे तक और भी फैला हुआ है तो इसी प्रकार से बने रहे हमारे से वीडियो में तो आपको ऐसे ही नएने अफडेट देते रहेंगे तो आप सो मित्रों जैसा कि आप इधर देख सकते हैं कि जो यह रन्वे का कार यहां पर बहुत तेजी से चलना है आप देख सकते हैं कि आपको सामने वह मेन जो रन्वे आप उस साइड दिख जाएगा इसके जस्ट पीशे आपको देख सकते हैं कि यह रन्वे का कार यहां बहुत तेजी से हो रहा है कि जो रन्वे का काम कितना तेजी से हो रहा है जो कि कहा जाता है कि जनुरी दोहजार चौबिस में राम जनम भूमी का जो ओपनिंग हो जाएगा इसके साथ साथ से पहले जो यहां का मर्यादा स्री राम इंटरनेशनल एरपोर्ट का जो काम है वह यहां पे बहुत तेजी से कंप्लीट कर दिया जाएगा उसके साथ यहा माईप्लाइन का जो कार रहे आप देखे इधर हो रहा है आप साइड चेक करें इधर पूरा आपको सामने वहां तक दिख जाएगा उस साइड देखे आपको जैसी वी गवरासे काम करता हूँ दिख जाएगा इसके पसाद अभी कुछ दूर और आपको चलते दिखाते हैं इस दिसंबर के लास्ट तक यह रनवे का काम पूरा कम्प्लीट हो जाएगा और इसके पच्छाद यहाँ पे जो बिमान का जो चालन है वो सुरू हो जाएगा तो सबसे बड़ी बात यही है कि अध्यावासियों के लिए कि एक नया प्रोजेक्ट है इसका सुरुवात हो जाएगा और किसी को आने जाने में एक प्रसेंट भी दिक्कते नहीं होने वाली है तो हम चलते हैं और आगे आपको दिखाते हैं कि रनवे का काम कहा तक हुआ है त यहां पर मिट्टी अधर कम है उसको ले जाके वहाँ पे डाला जाएगा और इस साइड की देख सकते हैं तो इस साइड बहुत तेजी से यहां पर काम चला है और जो की एरपोर्ट की बाउंडरी है वो भी बहुत तेजी से बना जा रहा है और एक विशेश बात यह देख आपको देखने को मिल जाएगी जिसमें कहा जाता है कि यह पोर्ट का जो बाउंडरी है वो एक भगवा कलर से जैसे पूरी हमारी आयुध्या एक भगवा कलर में एक common code building को follow करते हुए बनाई जा रही उसी प्रकार से यहां पर जो एरपोर्ट की boundary है वो भी एक भगवा कलर में ही रही जा रही है तो चलेंगे भी आपको और पास से जो एरपोर्ट की boundary है उसको भी आपको दिखाए और इस साड़ आप चेक करिए यह जो boundary boundary वाल है सबसे पहले इसके side side में जो यह पिलर लगा जाते हैं आप इदर देखिए यह पिलर लगा जाता है इसी पिलर के बीच में पतली पतली जो प्लेट होते हैं उसको फिक्स किया जाता आप इदर देखिए यह एरपोर्ट की boundary है इस परकार से इसी परकार से पूरी एरपोर्ट की boundary बनी हुई है जैसे का आप देख सकते हैं आगे भी कार बहुत तेजी से हो रहा दर देखिए जैसे भी चल लहीं है तो चलने और पास से दिखाते हैं कि काम कितनी तेजी से हो रहा है इधर देखिए मित्रों बड़े-बड़े पत्थर इसको सब उखाड के रखा गया है जो कि यह बाप को भी हमने बताया कि जो छोड़ी-छोड़ी स्लाइड है इसी फिक्स करके लगा जाती है जो खराब हो गई जो टूट चुकी है उसको यहां पर रखा गया इस साइड आप देखिए और यह देखिए आगे इधर भी पतली-पतली सीट्स और र रिपोर्ट है जो जल्दी तैयार हो जाए इसके बाद यहां का कुछ और डेबलब हो सकता है और इस साइड देखिए यह इंजिनियर लोग का कुछ अपना एकूट्मेंट है जो कि यहां रखे हैं जहां से आप चकाउट करते रहते हैं और यहां की जो देखिए धर इस योगरा निकाल के डंफर के द्वारा और आगे लेकर जाया जा रहा है जहां पर इसकी सक्त जरूरत है आप इस साइड देखिए लगातार इसी प्रकार से दिन और रात इस एयरपोर्ट के काम हो रहा है अब इसके करिए अब इसके साथ आपको यह भी दिखाना चाहते हैं कि यह जो काम होने के साथ साथ जो रोड है एयरपोर्ट पहले यहीं तक ही आया था इसके बाद जो 900 मीटर बढ़ाया गया है तो आपको बताना चाहते हैं कि यहां से इस रोड के जस्ट आपको आगे देखने मिल जाएग जो की 900 मीटर और लंबा किया गया है साथ देखिए एयरपोर की बाउंडरी हो गएरा बनना चालू हो गया है तो उसी प्रकास से आगे भी जिसी बगएरा से बहुत तेजी से काम चलना है और यह रन्मे का काम बहुत तेजी से यहां पर भी हो रहा है तो ऐसे ही नहने है तब तक के लिए जा फिर रहा हूं